नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
पंजाब में कपूरथला के सुल्तानपुर लोधी में गुरुद्वारा श्री अकाल बुंगा साहिब पर कब्जे को लेकर आज गुरुवार सुबह पुलिस और निहंगों के बीच फायरिंग हो गई, जिसमें एक पुलिसकर्मी की गोली लगने से मौत हो गई, जबकि डीएसपी समेत 10 पुलिसकर्मी घायल हो गए। अभी भी गुरुद्वारे के भीतर 30 से 40 हथियारबंद निहंग मौजूद होने की संभावना है। उन्होंने चेतावनी दी है कि अगर पुलिस ने कोई एक्शन लिया तो वे फिर से इसका विरोध करेंगे। इस घटना के बाद कपूरथला में माहौल तनावपूर्ण है। मौके पर भारी पुलिस बल के साथ अधिकारी भी पहुंच गए हैं। इन गुरुद्वारे पर कब्जे को लेकर दो गुटों में विवाद चल रहा है। बीती रात पुलिस ने कब्जा करने वाले 10 निहंगों को गिरफ्तार किया। पुलिस को सूचना थी कि इस केस की एफआईआर में शामिल कुछ निहंग इस गुरुद्वारे में छिपे हुए हैं। इन्हें पकड़ने के लिए पुलिस गुरुद्वारे में पहुंची। इस दौरान निहंगों ने पुलिस पर फायरिंग कर दी। माहौल बिगड़ा तो पुलिस ने स्थिति को नियंत्रित करने के लिए आंसू गैस के गोले भी छोड़े।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।